Hello students, how big how heavy chapter में ncert questions करेंगे वेट से रिलेटेड। जो वेट का कॉन्सेप्ट है हमारा बुक में वही करना है आज। फर्स्ट क्वेश्चन है, the weight of a five rupee coin is nine gram. एक फाइव रुपी का कॉइन है, वन वन फाइव रुपी का कॉइन है, उसका वेट है nine gram. How many coins are there in a sack of five rupee coins if it weighs. अगर एक उसका बैग है, एक बैग है जिसमें फाइव रुपी के कॉइन है एटीन किलोग्राम, अगर एटीन किलोग्राम वेट है उस बैग का और उसमें फाइव रुपी कॉइन्स हैं तो उसमें कितने नंबर ऑफ कॉइन्स होंगे फाइव रुपीज के। One kilogram equal to thousand gram. Weight of a five rupee coin equal to nine gram. One five rupee coin का वेट है nine gram, that is given in the question. Weight of eighteen kilogram sack in grams. तो एटीन किलोग्राम का जो सैक है, जो बैग है, उसमें ग्राम्स में हमें देखना है कि कितने ग्राम्स में होगा। तो eighteen kilogram means eighteen multiply by thousand, that is eighteen thousand gram. Because one kilogram is equal to thousand gram, that's why we have multiplied eighteen by thousand. So eighteen thousand gram जो वेट होगा वो होगा उस बैग में, एक बैग में हो जाएगा। अब हमें ये देखना है कि एटीन ग्राम जो वेट होगा तो वो सारे जितने भी फाइव रुपी के कॉइन है उनका होगा, लेकिन हमें यहाँ पे दिया हुआ है कि वन रुपी का, वन फाइव रुपी का कॉइन का नाइन ग्राम होगा। तो सभी का निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, divide by nine. Number of five rupee coins in eight kilogram sack means इसका जो वेट है eight thousand gram divided by nine gram, दोनों चीज में तो हमें total number of five rupee coins मिल जाएंगे, total number of five rupee coins जो उस बैग में है। तो जब हमने इसको डिवाइड किया then we will get nine to ज़ा एटीन हो जाएगा हमारा। डिवाइड करके हम देख सकते हैं eighteen thousand divided by nine, nine one ज़ा नाइन एंड नाइन टू ज़ा eighteen, so this is two thousand. So two thousand coins होंगे फाइव रुपीज के। Now fifty four kilogram, weight of fifty four kilogram of sack in the grams. इसमें भी बिल्कुल एज इट इज वही करना है, फिफ्टी फोर मल्टीप्लाई बाई थाउजेंड तो हमारा एक ग्राम में वेट आ जाएगा उसका, बैग में जितने कॉइन्स हैं। Now number of five rupee coins in fifty four kilogram sack means जो भी हमारा फिफ्टी फोर थाउजेंड ग्राम आया है नाइन ग्राम से हमें उसे डिवाइड करना है। जब हम डिवाइड करेंगे तो यहाँ देखिए division fifty four thousand divided by nine, so nine one ज़ा नाइन, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर एंड सिक्स थाउजेंड, तो सिक्स थाउजेंड कॉइन्स यहाँ पे हो जाएंगे।
नेक्स्ट है फोर फाइव जीरो जीरो ग्राम। तो अगर इतना होगा टोटल हमें ग्राम में ही दे दिया है डायरेक्ट। वेट ऑफ सैक जो है फोर फाइव जीरो जीरो ग्राम है, आपकी बार हमें किलोग्राम में नहीं दिया तो हमें चेंज नहीं करना। Now number of five rupee coins in four five zero zero gram sack, अगर इसमें आएगा इतना तो four five zero zero divided by nine, it means हमें नाइन से इसे डिवाइड करना है। तो अब आप डिवीजन देख सकते हैं, फोर फाइव जीरो जीरो को हम नाइन से डिवाइड कर देंगे, नाइन वन ज़ा नाइन एंड नाइन फाइव ज़ा forty five and this is five hundred. So five hundred coins are there. Now two kilogram and two fifty gram, weight of two kilogram to fifty gram sack means यहाँ पे टू किलोग्राम को हमें चेंज करना होगा, टू मल्टीप्लाई बाई थाउजेंड ग्राम और टू फिफ्टी ग्राम को एज इट इज रखेंगे तो हमारा ये हो जाएगा two thousand gram plus two fifty gram, that is इन दोनों को प्लस कर दिया हमने तो we get two thousand two hundred fifty gram. ना ये तो हमारा पूरा ग्राम में हो गया, but number of five rupee coins in two thousand two hundred fifty gram, इसमें नंबर ऑफ कॉइन्स निकालने के लिए इसका डिवाइडेड बाय क्या हो जाएगा नाइन। इसको जब हम डिवाइड करेंगे टू टू फाइव जीरो को डिवाइड कर रहे हैं नाइन से, then we get nine one ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन एंड नाइन फाइव ज़ा forty five and zero that is two fifty. Now one kilogram and one twenty five gram का वैसे ही करना है, वन किलोग्राम का चेंज कर देना है, one multiply by thousand and plus one twenty five gram, ये अलग कर लेना है इसे, फिर वन थाउजेंड ग्राम आ जाएगा प्लस वन ट्वेंटी फाइव ग्राम हो जाएगा और जब इसे प्लस करेंगे तो one thousand one hundred twenty five gram total weight हो जाएगा सैक का। Now number of five rupee coins in one thousand one hundred twenty five gram sack, इस मीन्स इसमें कितना होगा तो हमें फिर नाइन से डिवाइड करना है बिकॉज वन कॉइन का जो वेट है दैट इज नाइन ग्राम। जब हम इसे डिवाइड कर लेंगे means one one two two one one two five को नाइन से अगर करेंगे then we will get nine one ज़ा नाइन, नाइन वन ज़ा नाइन, देन नाइन टू ज़ा एटीन, देन नाइन फाइव ज़ा forty five, that is one twenty five. Next, अब अ टू रुपी कॉइन वेज सिक्स ग्राम, अगर टू रुपी का कॉइन है उसका वेट सिक्स ग्राम है तो what is the weight of a sack. अब अगर टू रुपी कॉइन का वेट सिक्स ग्राम देते हैं तो अगर हमारे पास इतने कॉइन्स हैं, टू थाउजेंड टू हंड्रेड कॉइन्स हैं, तो हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि one kilogram equal to thousand gram होता है। तो weight of a two rupee coin, एक टू रुपी कॉइन का वेट सिक्स ग्राम है, that is given in the question. Weight of a sack with two two zero zero coins, इसका मतलब क्या हो गया कि टू टू जीरो कॉइन्स में कितना वेट होगा। तो टू टू जीरो, अब एक कॉइन का कितना है, वन कॉइन का हमारा सिक्स ग्राम है, तो हमें अगर टू टू डबल जीरो कॉइन्स का निकालना है तो it means number of coins हमारे इंक्रीज हो गए। पहले वन का दिया था, अब ज़्यादा के निकालना है आपको तो मल्टीप्लाई करना है। When we multiply this then we get one three two zero zero gram. अब इसको हम किलोग्राम और ग्राम में चेंज कर सकते हैं। ये हो गया थर्टीन थाउजेंड एंड टू हंड्रेड को अलग कर दिया हमने तो ये थर्टीन हो गया kilogram and two hundred gram. Now next is three thousand coins. Three thousand coins का हम देखेंगे कितना वेट होगा। Weight of this sack with three thousand coins. Three thousand को हमें मल्टीप्लाई करना है सिक्स से, because the weight of a two rupee coin is six gram, तो हम इसे मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई करने से आएगा सिक्स थ्री से एटीन एंड थ्री जीरोज, तो eighteen thousand gram means eighteen kilogram. Now next if one hundred one rupee coins, यानी कि हंड्रेड का हंड्रेड है वन रुपी कॉइन्स, वन रुपी के जो कॉइन्स है वो हंड्रेड है, टोटल नंबर ऑफ कॉइन्स जो है हंड्रेड है। वे फोर एटी फाइव ग्राम, यानी कि वन रुपी के जो कॉइन है हंड्रेड, उनका टोटल वेट आ रहा है four eighty five gram. Then how much will ten thousand coins weigh, तो टेन थाउजेंड कॉइन्स का कितना होगा, मीन्स आपको हंड्रेड का दिया है, weight of one hundred one rupee coins का आपको दिया हुआ है, तो हमें पहले वन के लिए निकालना है, सिंगल वन रुपी कॉइन का वेट निकालेंगे हम। So weight of a single one rupee coin, तो सिंगल के लिए निकालने के लिए हंड्रेड से हमें डिवाइड करना पड़ेगा। तो four eighty five divided by hundred करने से हमें टू डेसिमल प्लेस आगे जाना होगा, तो फाइव एंड एट जो हम डेसिमल में भी पढ़ चुके हैं, डेसिमल शिफ्ट करना होगा। टू जीरोज है हमारे डिवाइडेड बाय में, four eight five divided by hundred, two zeros अगर है तो हमें कहाँ जाना है, टू जीरोज पहले, टू डिजिट्स पहले यहाँ पे, तो फोर पॉइंट एट फाइव ग्राम यहाँ पे वैल्यू होगी। तो ये इसका वेट हो जाएगा फोर पॉइंट एट फाइव ग्राम, यानी कि one single single one rupee coin का वेट हो गया फोर पॉइंट एट ग्राम। तो हमें टेन थाउजेंड के लिए निकालना है तो टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दीजिए। हमें एक का पता है, हमें टेन थाउजेंड का निकालना है, तो we have to multiply the values. Multiply कर देंगे। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे four eight five zero zero, यहाँ पे हमारे फोर टाइम जीरो है, फोर टाइम जीरो लिखा, लेकिन डेसिमल कहाँ लगाना है आपको, वन और टू, टू प्लेसेस के पहले, तो यहाँ पे लग जाएगा टू प्लेसेस के पहले। इट मीन्स इन जीरोस की कोई वैल्यू नहीं है, so we get four eight five zero zero grams. Okay, so four eight five zero zero grams equal to, अब हमें किलोग्राम में कर देना है इसे चेंज, तो forty eight multiply by thousand that is five hundred gram को अलग कर दिया हमने, so this is forty eight kilogram and five hundred gram. Thank you students. बच्चों, हम बहुत ही जल्द क्लास सिक्स मैथ्स की वीडियोस भी लेके आने वाले हैं, तो जल्दी से सब्सक्राइब करिए अपना चैनल Milestone.